कि एक दम बढ़िया एक दम मस्ती में आज एक और मेरतन आपके सामने और आज मैं कोशिस कर रहा हूं कि कंसेप्ट के साथ आपको क्योशन करवाई जाए नंबर ओफ क्योशन भी ज्यादा करेंगे आज हम पिछले मेरतन के कंपेरिजन में और पूरा कंसेप्ट्चॉल वो चीज़े लेके चलेंगे फिर पहले क्योशन से स्टार्ट करते हैं आपका चैप्टर का नाम है वेव एंड वेक्ति-ब्रका उर्टि वेक्ति भी यह कमरे के बार हैं इंन्होंने आपको आवास दी इन्होंने आपका नाम लिया और आपको पुकारा अब आपको कैसे पता चलेगा या वेक्ति-ए-की आवाज है यह वैक्ति बी की आवाज है दोनों ने एक ही जैसे सब्दों का इस्तेमाल किया हाँ सर बराबर जोर से बोले हाँ सर लेकिन फिर भी आपको पता चल जाएगा कि यह एक ही आवाज है और यह बी की आवाज है तो किसके आदार पर loudness नहीं सर loudness का मतलब होता है कितना जोर से आपको सुनाई दी आवाज वो चीज़ आपके लिए loudness कम करेगे सर दोनों अगर बराबर जोर से बोलो है तो बराबर ही सुनाई देगे तो इससे तो आप नहीं पैचान पाओगे उसके बाद आपका यहां से मैं बात करूँ पीछ पीछ होता है आवाज का पैनापन आवाज का पैनापन दीखिए थोड़ा बहुत इसमें अंतर होता है सबके आवाज में किसी के आवाज ज्यादा पैनी होती है किसी के कम पैनी होती है लेकिन इतनी ज़्यादा difference नहीं होता कि आप इस पहनेपन के वज़े से पहचान पाओ हाँ पहनेपन के वज़े से आप किसको पहचान सकते थे एक व्यक्ति के आवाज और एक महिला के आवाज को आप पहचान सकते थे कि वेक्टि के आवाज है ये मैला के आवाज है किसके बेसिज पर आवाज के पहनेपन के बेसिज पर क्योंकि इसके आवाज का पहनापन क्या होता है सर ज्यादा होता है मैला के आवाज के पहनापन ज्यादा होता है हां सर तो इसके बाद सर म्यूजिकल इंटरवल नहीं सवर पर ही आप पैचान कर पाओगे अब यही क्योशन एक्जामनेर आपसे कैसे पूछेगा कि आपसे जैसे गिटार की आवाज दे दी जाए वोईलीन की आवाज दे दी जाए गिटार की वोईलीन की आवाज दे दी जाए सितार की आवाज दे जाए या ढोलक की आवाज दे दी तो आपसे पूछा गया कि इन में से किस वाले पार्ट में अंतर हो गया किस से आप पैचान पाओगे कि गिटार की आवाज है वोईलिन की है सितार की है डोलक की है तो आपका अंसर क्या होगा सर क्वालिटी आपका अंसर होगा उमीद है सबको पहला क्योशन क्लियर हो गया हो जैसे सूर्य के तापमान के हम बात करें, तो यहां से आपके पास तीन तापमान निकल के आते हैं, पहला सूर्य के सत्य का तापमान आपके पास, फिर दूसरा सूर्य के आंतरिक भाग का तापमान आपके पास, इंटर्नल कोर का टेंपरेचर आपके पास, आंतरिक भाग का त ऐसा होगा जहां पर बाकी गैस की तुलना में ये ठंडा होगा तो इसको बोला जाता है संस्पोर्ट एक ऐसा भागा आपके पास जो ठंडा है बाकी गैस की तुलना में ठंडा है तो संस्पोर्ट का जो टेंपरेचर होगा ये एक तरीके से आप दबा आप मान सकते हो सुर्य या फिर आप इसे कह सकते हैं, 5, 7, 7, 8.15 Kelvin आप मान सकते हैं, ठीक है सर, ठीक है, इसके बाद आंतरिक बाकत आप मान, 1.5 गुना 10 की पावर 7, यह Kelvin या Celsius जैसे लिखना चाहूं, लिख सकते हूं, और यहां आपके पास temperature क्या रहेगा सर, 4500 degree Celsius, ठीक है, यह values आपको याद रखनी है, मैडियर फ्रेंट्स इसमें जैसे दो तरीके से आप से क्योशन पूछा जाता है, संस्पोर्ट के लिए temperature difference कितना आएगा, तो पंद्रा सो का difference आजाता आपका, temperature कितना रहेगा, तो वो आपका 4500 degree Celsius रहेगा, यह चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है, अब इतना ज्यादा ताप मान है, पहली बात, दूसरी बात है कि संसे जो उस्मा निकलती है, heat निकलती है, उस्मा निकलती है, वो किस विदी से निकलती है, सर उस्मा निकलती है, weekend विदी से, किस विदी से सर, weekend विदी से, radiation के रूप में निकलती है, इंदे terms of radiation आपके पास, तो radiation के रूप में निकलेगे, तो यह हम किस यंतर से मापेंगे, तो आपका आंसर होगा, सर, पाइरोमेटर जब भी तापमान आपका 2000 डिग्री से ज़्यादा का हो तो बिना देखे आप अंसर क्या कर सकते हो पाइरोमेटर लेकिन अगर आप से पूछा जाए कि पाइरोमेटर से नियूनतम कितना माप सकते हो तो ये आपके पास हो जाएगा सर मिनिमम आप 800 डिग्री सेल्शियस माप सकते हो अधिक्तम कि ऐसी कोई सीमा नहीं है क्योंकि पाइरोमेटर के भी अलगलग परकार होते हैं ठीक है चलिए आगे बढ़ते हम अगला सवाल बड़ा प्यारा क्योशन आपके पास आप से कह रहा है कि मॉमेंटम यानि के रेखे समवेगा जिसका मान होता पी बराबर है एम वी के बराबर हाँ सर और काइनेटिक एनरजी यानि गती जोरजा यानि की के ए आपके पास किसके बराबर हाफ एम वी स्केर के बराबर ठीक है सर अब ये कह रहा है कि ऐसे सीचुएशन आप अज्यूम करो जहां पर ये दोनों वैल्यू आपके बराबर हो मान लिया सर मेरे पास एम वी की वैल्यू किसके बराबर आ जाएगी सर रहाफ एम वी स्केर के बराबर अब यहां आपको किसका मान बताना अगर यह दोनों वैल्यू बराबर है तो यह cancel out हां सर तो V स्केर किसके बराबर आगया सर टू V के पराबर और दोनों साइड V से अगर आप कर दो तो V की वैल्यू कितनी आ जाएगे सर कि देखो कितना प्यारा सवाल था नुमेरिकल से दिखने में ड्राम नहीं हो सकते हैं लेकिन समझने में काफी अच्छे रहेंगे अब यहीं से कुछ क्योशन और जोड लीजे इसमें जैसे आप से पूछा जाता है कि गति जोड़ जा और रेखे समवेग में क्या रिलेशन हो या फिर अगर इसे रेखे समवेग के रूप में लिखोगी तो यह अंडरूट टू एम काइनेटिक एनर्जी आपके पास यह हो जाएगा सर ठीक है ठीक है चले अब आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर चलते हैं जो भी आपका डाउट आता जाए साथ-साथ अपना डाउ मंडल नहीं है सामानेते हम क्या मान के चलते हैं चंदर्मा पर क्या है सर निर्वात है यानि कि वहां पर माध्यम नहीं है हवा पानी जैसे ऐसी चीजे वहां पर नहीं है निर्वात हमाँ पर सर क्या ऐसा पोसिबल है कि हम यहां से गैस लेके जाएं और वहां छोड़ दें तो वो गैस चंद्रमा पे दीरे-दीरे करके हम गैस के मात्रा वहां बढ़ा सकते हैं जब वहां पे पेड़ पोदे हो जाएंगे तो फिर वो चीज़ आपने आप से सर्कुलेट होते रहें नहीं पोसिबल है ऐसा क्यों है सर तो इसके पीछे जिम्मेदार कौन-कौन सी गटनाई है वो देखे आपके पास क्या ये पृत्री के नजदीक होने के वज़े से ऐसा नहीं है सर ये पृत्री के चारो तरफ चक्कर लगा रहा है इसके वज़े से नहीं ऐसा भी नहीं है ये सूर्य से परकास लेता है ऐसा भी नहीं है तो फिर इसके पीछे वज़े क्या है वो समझे जैसे माल लीजे कि ये आपके पास चंद्रमा है और यहां ले जाके आपने गैस को छोड़ दिया तो ये गैस इतनी तेजी से गती करेगे सर कितनी तेजी से तो इस पे जो गैस की जो गती होगे जिसे आप V, R, M, S लेखते हैं रूट मीन स्केर आप लेखते हैं ये वैल्यू जादा हो जाएगी यहां के प्लाइन वेग से V, Escape तो यहां आप कह सकते हो कि चंदर्मा पे वायू मंडल ना होने के पीछे के वज़े क्या है वहां जो गैस का वेग होगा गैस का वेग वो ज्यादा है किसे प्लाइन वेग से वो किसे है प्लाइन वेग से ज्यादा है और चंदरमा का प्लाइन वे क्या होता है सर ये रहता है आपके पास 2.4 किलोमीटर परती सेकिंड आपके पास ये आपके पास वी आरेमेस और वी एसकेप के बात करें तो ये कितना रहेगा सर ये रहेगा हमारे पास उमीद है ये वाला पार्ट आपको समझ आगया होगा ठीक है चलिए अब चलते है आगे इसका अंसर क्या था सर ओप्शन डी आपका अंसर था अगले सवाल पर देखिए कोलिजन की बात करें हम तो इसका एक बेसिक आइडिया दिया गया है आपका क्लास 9 में फिर इसी चीज को आगे क्लास 11 में सोल किया गया है तो जो भी टोपिक आपके ऐसे होंगे जो कक्सा 9 में है और कक्सा 11 में है तो definitely उनसे क्योशन बनेगा तो उन में से एक टोपिक आपका कोलिजन यनिके टकरा वो आपके पास टकर के बाद के गई है आपसे कह रहा है कि मान लीजे कि ये एक वस्तू है ये एक वस्तू है आपके पास भी जाके बी के साथ टकरा रहा है ठीक है सर कोई दिक्कत नहीं है लेकिन इस तरीके से टकरा रहा है कि इसके वेग में या इसके दर्विमान में कोई परिवर्तन नहीं आ रहा है तो सर आप क्या होगा तो अगर इसके वेग आपका क्या रहे सर सेम रहे वेग अगर सेम रहेगा दर्विमान क्या रहेगा सर ये भी सेम रहेगा तो इसका मतलब है कि जो रेखे समवेग होगा पी बराबर है एम वी सर ये भी सेम रहीगा और ये भी सेम है दर्विमान भी सेम है तो काइनेटिक एनरजी जो की बराबर है हाफ एम वी स्केर हाफ एम वी स्केर ये भी क्या रहेगे सर सेम तो जब भी टकराव आपके पास कैसा हो पूर्ण परत्यास्त आपके पास टकराव ह रहेंगे दोनों सरक्षित होंगे तो यह आपका आंसर हो जाएगा क्लियर है चलिए अब आगे बढ़ते हैं अगला पार्ट आपके पास के इन में से कौन से यूनिट विद्धियूतिय छेतर या विद्धियूतिय छेतर ती वरता के नहीं है जैसे आप पढ़ते हो नएक रिलेशन आपके पास यह होगा एफ इसे रिलेशन आपके पास तो यहाँ यह जो बी लिया गया है या फिर आपके पास एफ इस उकल टो बी आई एल आपके पास आपने जो कक्सा 10 में जो आपका दूसरा चैप्टर था वहाँ पे जब आप जर्नेटर के बारें पढ़ रहे थे एलेक्ट्रिक मोटर के बारें पढ़ रहे थे तो ऐसी ऐसी चीज़े आपके सामने आ रही थी तो अब आपको बताना है कि यह जो B word आप यूज़ करें इसके लिए यूनिट क्या होगा यह आपको देख मैं सर टेसला इसका यूनिट होगा डेफनीटली होगा सर इसका SI मात रखी क्या होगा सर टेसला क्या यह गोस होगा आपके पास हां सर डेफनीटली होगा इसका CGS मात रखी क्या है गोस है उसके बाद Newton KZ per meter Sir ये भी होगा तो कौन सा नहीं होगा Sir Weber नहीं होगा ये चुम्बकी फ्लक्स का है Magnetic Flux का है ये आपके पास चुम्बकी फ्लक्स का unit है Magnetic Flux Weber और Maxwell ये दोनो Magnetic Flux के हैं ये याद रखना और एक और question आपसे पूछ लिया जाते है कि वन टेसला कितनी गोस के बराबर होता है तो 10 raised to power 5 sorry 10 raised to power 4 G इसके बराबर होता है ये एक अच्छा question आपके लिए है ठीक है Next देखिए एक conductor heads आपके पास कितने कुलाम पोजिटिव चार्ज है उसके पास 14.4 गुना 10 की पावर माइनस 19 कुलाम चार्ज है ये इसके लिए किसकी value हो गई sir क्यू कमान हो गया total charge हो गया कुल आवेस हो गया और उसके बाद क्या कह रहा है कि आपको ये बताना है कि यहाँ पी कुल कितने electron होंगे कुल कितने electron होंगे अब एक चीज़ देखो इसने क्या कहा सर पोजिटिव चार्ज दनात्म काविस जैसे मैं देखता हूँ कि मेरे पास sodium है तो sodium से जब positive बन रहा है इसका मतलब यहाँ से तेक electron चला गया है तो sodium के पास electron की क्या होगी सर कमी होगी तो पहले तो यहां से देखे सर कि electron अधिक होंगे नहीं electron अधिक होंगे नहीं अब आपके पास इन दो में से आपको चार्टना है मुझे पता है कि जो total charge होता वो बराबर होता n into आपके पास charge on electron हाँ सर अब इसकी value आपको दे रखी है 4.4 आपके पास into 10 raise to power minus 19 हाँ सर is equal to आपके पास n और is equal to आपके पास कितना सर 1.6 10 raise to power minus 19 कुलाम जी सर अब यह 10 की पावर 19 से 10 की पावर 19 cancel out तो n की value आपके पास कितनी हो जागे इधर भी charge किसमें तक कुलाम में यह 14.4 divided by आपके पास अब 16 को अगर आप करोगे तो यह किस पे जाएगा सर 9 पे जाएगा तो आपका आंसर कौन सा आजएगा सर 9 electron in suit इसके पास 9 electron की कमी रहीगी तब इस पे इतना positive चार जाएगा तो यह आपको relation याद होगा class 10 में इसके बारे में पहले चैप्टर में electricity वाले में ही बताया जाता है यह होता सबसे चोटा unit आपके पास प्लस माइनस एक दसमलोच्चा है 10 की पावर माइनस 19 कोलाम आपके पास यह चीज़ी आगे बढ़ते हैं पे जैसे तापमान गटेगा बढ़ेगा क्या होगा क्या नहीं होगा तो यह सारी बात है आपके पास यह बाइलोजी की क्योशन भी होंगे पहले एक बार आपका लगबग 40-45 मिनिट फिजिक्स चलेगा उसके बाद बाद बाइलोजी चलेगा ठीक है यहां से देखे आपके पास तो हम देखती है कि जब भी हम उसमा गतीकी की बात करते है तो हम आदर्श गैस मीकन को याद करते हैं PV बराबर हैन आर्ट को याद करते है तो यहां पे आर अपने आप में नियत होता है M, number of moles आपके पास होता ति यह तो हो गई नियत तो अब किसी भी thermodynamic system के बारे में कौन बताएगा? सर यह तीनों बताएंगे, ठीक है? तो इन में से कौन सा नहीं बता सकता? सर कम से कम इन तीन में से हमें दो का संबन तो चाहिए एक को फिर भी नियत मान सकते हो दो के बीच संबन चाहिए कौन नहीं बता सकता सर प्रैसर वोल्यूम ये बता सकते हैं वोल्यूम टेंपरेचर ये बता सकते हैं टेंपरेचर प्रैसर ये बता सकते हैं कौन नहीं बता सकता, इनमें से अकेला कोई सा भी नहीं बता पाएगा, कम से कम दो हो या तीनों हो, तो ये बता पाएगे कि यहां कैसी गतिविदी हो रही है, उसमा आ रही है, उसमा दी जा रही है, या उसके कान कारिय हो रहा है, या इस तरीके की सारी गटना है आपके पास यह देखिए ऐसे numerical आपके exam में आने का बड़ा chance है आपसे कह रहा है कि एक tuning fork आपके पास कुछ ही इस तरीके से आप मानिए कि यह tuning fork है यह इस तरीके से कमपन करेगा यह द्वैनी तरंग इससे निकलती है अब यह कह रहा है कि एक second में कितने कमपन करता है वो कहलाती इसकी आविर्थी कोई भी काम एक second में कितनी बार होगा वो इसकी आविर्थी कहलाएगे frequency कहलाएगे यह sir किस के बराबर यह आपके पास हो जाएगे 256 hearts के बराबर जी sir अब आगे क्या देखना है कि यदि द्वैनी के चाल आपके पास 330 meter per 30 second है हवामी होती है जर्नल यह चाल तो आपको बताना कि तरंग धहर्य क्या होगा wavelength क्या होगा देखें my dear friends एक relation आपके पास होता है speed is equal to frequency into wavelength एक बार मैं लिख देता हूँ यह आपर यह किसको शो कर रहा है यह sir wake को बता रहा है यह किसको बता रहा है यह आविर्ती को बता रहा है और यह किसको बता रहा है sir यह तरंग धहर्य को बता रहा है यह तरंग धहर्य को बता रहा है हाँ sir मुझे क्या चाहिए यहां से मुझे चाहिए sir तरंग धहर्य है इसको मैं एक तरफ रखूँगा तो यह मेरे पास वेग और divided by आविर्ती वेग कितना दे रखा है सर आपको 330 और आविर्ती कितनी दे रखे 256 आपके पास ठीक है ठीक है सर अब यहां से ज्यान देजी आप यह उपर वैल्यू ज्यादा नीचे वैल्यू कम है तो यह एक से कम तो नहीं आएगी यह तो आपनी क्या किया सर अब अगर आप इसे सोल करने की कोशिस करें जैसे मैं 25 से करता हूँ 25 एकम 25 बचा 8 0 25 ते पिछे तर लगबग 1.3 तो लगबग 1.3 आपके पास कौन सा है सर यह वाला आपका अंसर होगा आखरी में आपको मीटर नजरा रहा है क्योंकि इसका ऐसा ही मातर क्या होता है ऐसा यूनिट ओफ वेवलेंथ आपके पास ऐसा यूनिट होता है सर मीटर वो अलग बात है कि एक्स क्यूनों के लिए यह हम एंगस्ट्रा में माप लेते हैं और अगर परकाशियत रंग के बात करें तो वो नेनो मेटर माप लेते हैं वो डिपैंड करता है किस टाइप के वेव हम लेकी चल रहे हैं नेक्स देखे आपके पास जब आप जेनरेटर के बात करते हों क्लास टैंथ में इसके बारे में बताया गया है इलेक्ट्रिक जेनरेटर के बात करते हों हाँ सर इलेक्ट्रिक जेनरेटर क्या करता है सर ये आपके यांतरी कोरजा को मेकेनिकल एनरजी को यांतरी कोरजा को किस में कनवर्ट कर देता है यांतरी कोरजा को विद्ध्यूतिय औरजा mechanical energy आपके पास video तीय आपके पास mechanical energy आपकी किस में convert हो जाएगी electrical energy में जी सर याद हो गया अब आपको देखना है कि इसमें कौन सा statement आपके फैराडे के जैसे इसने दो नियम दिये थे इसे सम्बंदित तो उन दोनों में इसे कुझ सा है उसके बारे में जान लेते किसके संद्स kuid आघ ये देखें कि lives किस ने दिए है इससे इसी मा mina से संबन नियंगे किसने Spider day ने हाश कि और यहां डारेक्संअ कि अगर बात के जाए इसके दिसा से संबनन जो बात के गई है direction दिसा से संबंदित जो बात की गई है वो किस ने की है वो की है सर लेंच ने और जो लेंच का नियम है वो किसके उर्जा के सरक्षन पर आधा रहे था इतनी सी बात आपके माइंड में होनी चाहिए तो दिसा के बारे में कुन बताएगा सर लेंच देखे यहां direction की बात कर रहा है कट कर दो यहां direction की बात कर रहा है सर कट कर दो यहां पर value की बात करेगा यह तो यह कह रहा है कि कुंडली में उत्पन प्रेरित विद्धुत वाहक बल EMF इसको भी हम किसमें मापते हैं सर इसको भी वोल्ट में मापा जाता है ठीक है, इसको भी वोल्ट में मापा जाता है, और पोटेंशियो मीटर भी भाव मापी से इसको मापा जाता है के साथ इस संगलन्च चुम्ब की प्लक्स के प्रिवर्तन के दर्ग के मुल्ले के बराबर होगा है, ये आपके पास ये इसका पहला नहीं है, आपके पास, ठीक है, चली आगे आपसे पूछा गया है इस बोब और पेंडूलम इस ब्रोट इन मीन पोजिशन द्यांसे समझो, एक कहना क्या चाह रहे है माले जी ये चछत है, चछत के साथ आपने एक पेंडूलम जोड़ते है और पेंडूलम के नीचे अगर मैं बात करो तो ये कहलाता आपका बॉब हाँ सर, माले जीजे कि आपने इसे यहां उपर के और ला रखा है ये लाए सर, अब आपसे पूछ रहा है कि वो कौन सा बल है जिसके कारणिये यहां जाएगा माइडियर फेंट्स, यहां से एक दो चीजे और आपको एड़ कर लेनी है यहां पर इसके अंदर जो उर्जा स्टोर होती है वो बराबर होती किसके सर, MGH, इस्तिज उर्जा और इस्तिज उर्जा जब यहां जाएगे तो किस में बदल जाएगे सर, गतिज उर्जा में बदल जाएगे पहला पार्ट तो यह दूसरा पार्ट आपको यह याद रखना, यहां पे त्वेरन मैकसिमम होगा और यहां पे वेग मैकसिमम होगा ठीक है सर ये भी हो गया अब तीसरा पार्ट आपको ये याद रखना कि जब आप इसको यहां लेके आए होगे जैसे एक और एक्जामपल मैं लेके चल रहा हूँ मालो ये स्प्रिंग आपके पास स्प्रिंग को आप नीचे के और खीच के लेके गए हाँ सर नीचे मैं लेके गए खीच के ये आप नीचे खीच के लेके गए तो ये नीचे जब आप लेके जा रहे हो तो आपने कोई ना कोई इस पर बल लगाया होगा हाँ सर अब इसको अगर आप छोड़ दोगे तो ये वापिस अपनी पोजिशन पर आएगा हाँ सर किस बल के कान आएगा तो ये आपके रेस्टोरिंग फोर्ज के कान आता है यहां कौन सा बल लगेगा इसका पर ट्यान बल लगेगा रेस्टोरिंग फोर्ज लगेगा तो सिमिलर केस यहां पर है कि ये किस बल के कान यहां आया होगा तो आपका अंसर क्या होगा सर रेस्टोरिंग फोर्श के कान जब भी किसी चीज़ को आप अपनी मीन आवस्ता से उसकी जो वास्तिक आवस्ता से दूर लेके जाओगी तो कौन से बल के कान वापिस आएगा सर इसके कान तो सर बाके जो फोर्श तो देखे यहां पे आपके पास विरूपक बल कौन सा है जो इसे माद्डे आवस्ता से यहां लेके आया तो यह तो कौन सा हो गया सर आपके पास है डिफोर्मिंग फोर्श विरूपक बल आपके पास ठीक है इसे यहां से वापिस लेके गए कौन सर यह आपका पर्तियान अन्बल अब आपसे पूछा गया है कि जो पानी के अंदर आप डेखते हैं जैसे आपसे यह कहा जाता है कि आपने इस बोब को पानी के अंदर डूबोया तो अब यह वो पहले से हलका मैसूस कर रहा है तो यह पानी के अंदर कौन सा बल लगता इसके अंदर उत्पलावन बल लगता तो इस क्योशन का आपका अंसर क्या रहेगा सर रेस्टोरिंग फोर्च यह आंसर रहेगा सारे मैंने एक एक करके आपको समझा दिया है अगला देखें आपके पस आप से कहरा है कौन यह वेक के बारे में क्या अफर यह इस लेवस में है, डेफिनेटली इस लेवस में है इस लेवल तक के क्योशन आपके एक्जाम में आएंगे तो आपने आपको बिल्कुल आप बच्चों की लेवल पर तैयारी मत कीजिए एक टीचर की लेवल पर तैयारी कीजिए तो आपसे पूचा गया है angular velocity कोनी ये wake की बात कर रही ये कोनी ये wake किसकी बराबर होता सर उमेगा से इसको denote करते हम पूरा रास्ता अगर मैं बात करूँ जैसे गड़ी के बात करा पूरा रास्ता ये तै करेगा तो कितना तै करेगा या टू पाई तै करेगा या तीन सु साथ डिग्री तै करेगा आं सर बिल्कुल सही है अब ये आपके पास क्या होगा सर टू पाई divided by इसे पूरा तै करने में यहां से वापिस यहीं आने में कितना टाइम लगेगा सर टी टाइम लगता है यह इसके लिए क्या बन जाएगा सर आवर्थ काल बन जाएगा टाइम पिरिड यह क्या बन जाएगा सर आवर्थ काल बन जाएगा ठीक है ठीक है सर तो यहां से देखे आपके पास ओमेगा किसके बराबर है सर टू पाई बाई टी के बराबर है यह तो हो गया इसका फोर्मूला अब सवाल पर आ जाओ आप से किसके बारे में कह रहा है सेकेंड नीडल ओफ वाच अब गड़ी देखे एक चकर पूरा करने में कितना टाइम लेती है सर यह साथ सेकेंड में एक चकर पूरा करती है जैसे यहां से चली और सेकेंड वाली गड़ी यहीं वापिस आई कितना टाइम लेगी सर साथ सेकेंड तो ओमेगा की वैल्यू क्या हो जाएगी सर मेरे पास टू पाई और टाइम कितना सर साथ है पाई स चले अब आगे पढ़ते ही अगले सवाल पर क्या कह रहा है आप से और ये क्योशन बिल्कुल बेसिक क्योशन है वैं दी फोर्स रिटार्ड दी मोशन ज्यान देना इस चीज़ पर मान लीजे कि ये आपके पास टेबल है मान लिया सर ये आपके पास टेबल है इस टेबल पर आपने एक बोक्स रखा रख लिया सर बोक्स ये मैंने इस टेबल पर एक बोक्स रखा जी सर बोक्स किदर गती कर रहा है बोक्स इदर गती कर रहा है ये हो गया इसके लिए X इस तरफ इसका विस्थापन है लेकिन आपको पता है कि इदर एक बल काम कर रहा होगा यह तो गर्शन बल काम कर रहा होगा अब आप से जब पूछा जाता है कि वर्क किसके बराबर होता है यह आपके पास f x cos of theta ध्यान दो इदर यह जो गर्शन बल है और यह जो x है इन दोनों के बीच का कौन कितना होगा सर x इदर और f इदर तो सर दोनों के बीच के कौन के अगर बात करो तो यह तो 180 डिग्री है हाँ सर और मुझे पता है कि cos का मान 180 डिग्री का मान क्या होता है माइनस 1 मैं यह वैली उठा कि किस पी पुट कर दो सर इस पे तो वर्क किस के बराबर हो जाएगा माइनस f x के बराबर हो जाएगा अब यहां पे आजाओ क्या यह वर्क आपका दनात्मक आएगा नहीं आएगा सर क्या सुनने आएगा नहीं आएगा क्या यह नेगेटिव आएगा डेफनिटली नेगेटिव आएगा आपके पास क्या सरी इसका कोई और एक्जामपल हो सकता है किसी बोल को आप ऊपर के और फैक दीजेए बोल उपर जा रहा है हाँ सर और यहां पे देखो कि बोल का जो विस्थापन है वो तो इधर है और जो बल लग रहा है इस पे जो गुरूतव बल काम कर रहा है ग्रेविटी काम कर रहा है गुरूतव काम कर रहा है वो किदर काम कर रहा है सर नीचे ये गुरूता हो तो इसे उपर जाने से रोक रहा है तभी तो आप देखो कि आंती माउस था पी इसकी वेग क्या हो जाएगे सर जिरू ये वेग घड़ता चला जाता है तो ऐसे केस में वर्क देन के आएगा आएगा सर नेगेटिव वर्क देन आएगा चले आप आगे पढ़ते हैं अगले सवाल पर आपसे पूछा गया है कि इनमें से कौन से प्रोपर्टे लाइट की नहीं है इनमें से कौन सा गुन लाइट का नहीं है तो लाइट में आप जानते हैं कि तीन प्रोपर्टे हम बेसिकली देखते हैं पहला जो गुन देखते हैं कि light हमेशा सीधी दिसामी जाती यह कौन सा property ऐसा रे प्रोपर्टी इसका केर्ण की परवर्त है आपके पास जिस पर प्रावर्तन पढ़ते हो रिफ्लेक्शन अपवर्तन पढ़ते हो पूर्ण आंत्रिक प्रावर्तन पढ़ते हो वह सारी चीजे दूसरा हम जानते हैं कि यह विद्यू चुम्ब के तरंग होती है तो विद्यू चुम्ब के तरंग को चलने के लिए माध्यम के आउशकता नहीं होती तो निर्वात में चल सकती है और निर्वात में ही इसके चाल सबसे ज़्यादा होती कितनी होती है सर तीन गुना दस की पावर आठ मीटर पर 30 अब इसके बारे में देख लेते हैं ओपसंस क्या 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 रही इट रिक्वाइल ए मैटिरियल मीडियम फोर प्रोपेगेशन क्या इसे चलने के लिए माध्यम क्या उशकता होगी आंसर है कि सर नहीं होगी क्योंकि ये निर्वात में चल रहा है वैक्यू में चल रहा है औ अगर मैं माधियम के बात करता हूँ माधियम में जरूर ये चल सकता है और माधियम के अपवर्ट नांग से हमें इसे बाग करना पड़ेगा ये माधियम का क्या हो जाएगा सार रिफ्रेक्टिव इंडेक्स ये माधियम का अपवर्ट नांग हो जाएगा इससे बाग करना जैसे मैं संसी बात करूं और यहां मैं बात कर लेता हूं कि यह मेरे पास एक पोधा है आप जानते हैं कि एनर्जी ना बनाई जा सकती ना नश्ट के जा सकती तो यहां से संसे आने जो परकास ये उर्जा है संसे कौन सी उर्जा सार light energy यानि कि perka Si ura यह पोधा इसको किस उर्जा में बदल देगा परकास इंसलेशन की साहिता से इसे रसाहिनिक उर्जामें बदल देगा Light energy Convert Innto Chemical Energy आपके पास by the process of photosynthesis पोधा परकास संसलेशन की साहिता से परकासि उरजा को रसाइनिक में बदल रहा है, रुपान त्रेट कर रहा है, इसका मतलब यहां से उर जाए, यहां तक तो आई होगी, डेफिनिटली आई होगी सर, और यह आप गर्मी में भी मैसूस कर सकते हैं, आप दूप में खड़े होके देखें, पदा चल जाएगा, तो यह आपके पास, इट है जी फाइनाइट स्पीड, यानि के इसके चाल निश्चित होती, यह भी सही है, ठीक है, यह आपका अंसर हो जाएगा, नेक्स देखें आपके पास, बर्नोली पर में आपके यहां से, बर्नोली पर में इस अप्लीकेबल फोर दी मोशन ओफ फ्लूइड आपके पास, बर्नोली पर में आपके उर्जा की सरक्षन पे आदारित होती है, यह कहती है, कि किसी भी गती के लिए दाव उर्जा, प्रैसर एनरजी, गती जो उर्जा, हाफ एमवी स्केर, प्लैस, इस थी जो, यह सोरी, आपके पास, पुटेंशिल एनरजी, इस थी जो उर्जा, इन आपका जो योग होगा, वो नियत होगा, यह उर्जा के सरक्षन को लागू करता है, जी सर, इतना तो मुझे पता चल गया, लेकिन यह वाली कंडीशन कौन लागू करेगा, सर? यह वाली कंडीशन, बर्नोलीज थ्योर्म के जो एक्वेशन से, यह कंडीशन से कि कब हो रहा हो एक निश्चित गती से परवा हो रहा हो तब यह लागो होती है और इस तरीके का परवा आपके पास कौन सा होता है सर स्ट्रीम लाइन धारा रहके परवा होता है उसके बाद ये पार्ट आपका केमिस्ट्री और फिजिक्स दोनों में है आईसो टॉप आईसो का मतलब होता है सर समान और टॉप तो आप जब टॉप करते हैं तो किस से करते हैं आपके नंबर से संख्या से तो यहां से देखी परमानों संख्या अगर एक समान हो तो वो आपके पास क्या कहलाएंगे सर समस्थानिक और परमानों संख्या ही किस के बराबर होते हैं, परमानों संक्या ही किसके बराबर होते हैं, यह बराबर होते हैं, आपके पास नमबर अप्रोटोन के, तो यहाँ से क्या होना चाहिए सर, सेम नमबर अप्रोटोन, बट डिफरेंट नमबर अप्रोटोन, जैसे एक्जामपल ले रहा हूं है, कार्बन 612, कार्बन 613 और कार्बन 614 अब यहां से आप बात करो नमबर ओफ प्रोटोन आपके पास कितने है सर छे नमबर ओफ प्रोटोन कितने है सर छे नमबर ओफ न्यूट्रोन कितने है सर छे नमबर ओफ न्यूट्रोन कितने हो जाएंगे यहां से number of neutron आपके पास 6 number of neutron आपके पास 7 और number of neutron आपके पास 8 ये वाले part चीक है? जी sir तो आप देखिए number of proton तो स्मान है लेकि number of neutron अलग लग है तो आपका सही answer क्या हो जाएगा sir ये वाले चीक है? चलिए आगे बढ़ते हैं next part ये कह रहा है कि the motion of your body is accelerated यदि हम बात करें किसी वस्तू की गती त्वैरित गती है उसके लिए condition देखिए आप दो condition में लेके चल रहा हूँ एक जब वस्तू विर्तिय गती में है और एक वस्तू जब रेखे गती में है यहाँ पे इसका वेग मान लेता हूँ है यू है यहाँ इसका वेग वी है जब यह यहाँ पहुंचा तो इसका वेग क्या है वी अगर वी की value ज़्यादा होगी किसे यू से तो इस समय आपका त्वैरेंट क्या हो जाएगा सर वी माइनस यू बाइटी ठीक है हाँ सर अगर ये दोनों वैल्यू बराबर होंगी तो त्वेरेंड क्या हो जाएगा जीरू तो हमें तो त्वेरेंड चाहिए त्वेरित गती चाहिए हाँ सर तो अंतिम वेग अरंबिक से ज्यादा होना चाहिए ठीक है एक केस तो आपका ये है लेकिन अगर मैं इसकी बात करता हूँ विर्थिय गती की बात करता हूँ तो यहाँ पे जो त्वेरेंड होता है आपका वो दिसा की कान होता है अभी केंद्रे जो त्वेरेंड होता है वो दिशा परिवर्थन के लिए जिम्मिदार होता है यहां पे स्पीड तो आप क्या लेके चल रहे हो सर चाल तो क्या लेके चल रहे हो सर नियत लेकिन दिशा परिवर्थन के कार्ण यह गति त्वरित गति कहलाती है तो क्या its speed always increase ऐसा तो जरूरी नहीं है, या तो स्पीड नियत है, वैलेसिटी इस ओल्वेज इंक्रीज ऐसा भी नहीं है, इट आल्वेज फॉल ट्वार्ट्स दी ग्राउंड, जमीन की तरफ गिरे ये भी जरूरी नहीं है, अब देखो इसको, आपने न्यूटन के गती का नियम पढ़ा ह है, अगर आपके पास F0 होगी, तो त्वेरेन भी क्या होगा सर, 0, तो अगर आप चाते हो कि त्वेरेन हो, तो कोई ना कोई बल लगना चाहिए, हाँ सर, जैसे विर्थे गती में यहां कौन सा बल लगता आपका, अभी के इंद्रेबल, सेंट्रिपीटल फोर्श लगता है अभी के इंद्रेबल लगता है, सेंट्रिपीटल फोर्श लगता है, यह चीज़ आपको याद रखने हैं, क्लियर है, तो आपके पास क्या होगा सर, उप्सन D आपका सही हो जाएगा, अगले सवाल पर चलिए, टेसला इज यूनिट ओफ, आज ही की सेसिन में आपको करवा है, फटा-फट एक बर आंसर करो, टेसला किसके एक आई है, जल्दी से एक बर मुझे बता दो, टेसला किसके एक आई है, क्या चुम्बे के फुलक्स की नहीं सर, इसके यूनिट होती है, वोल्ट मीटर, क्या चुम्बे के छेतर की नहीं सर, इसके यूनिट होती है, न्यू और इसके यूनिट होती है आपके पास टेसला या गोज टेसला है गोज आपके पास यह आपका यारत है तो आपका सही आंसर क्या होगा सर option D आपका सही आंसर हो next देखे आपके पास आज मैंने आपको बताया था Q is equal to plus minus N E तो E क्या है आपके पास यह न्यून्तम संभव चार्च है आपके पास minimum चार्च है न्यून्तम आवेस है आपके पास तो किसी भी वस्तू पे जो न्यून्तम आवेस होगा वो किसके बराबर होगा सर E के और E की value क्या थी आपके पास फटाफट मुझे comment box में comment करके बताता हूँ इलेक्टोन पे चार्च कितना होता है प्रोटोन पे चार्च कितना होता है यह आप मुझे comment box में comment करके बताएंगे अभी तुरंत आप यह question का जवाब देदेंगे ठीक है किसके बराबर होगा तो यह होगा सर आपके पास 1.6 10A2 पर माइनस 19 कुलाम के बराबर इसके बराबर होगा ठीक है अगले पार्ट पे आजएंगे देखिए आपके पास work done on या work done by the gas in general depends on gas के द्वारा किया गया कारिये किस पे डिपेंड करता है तो हम generally graph देखते हैं तो यह graph आपका इस तरीके से रहता है थोड़ा सा यह higher level question है लेकिन आप इसे याद रख सकते हैं यह w1, यह w2, यह w3 आपके पास यह a और यह b आपके पास यह आपके पास ठीक है तो यह किन factors पे डिपेंड करेगा यह सर आरंबिक अवस्ता पी अंतिम आवस्ता पी और रास्ते पी निर्वर करेगा क्योंकि उपर वाले रास्ते से work done है इसमें क्या हो रहा है जादा फिर इसके बाद इसे कम और फिर इसे कम आपके पास तो यह आपका answer हो जाएगा नेक्स आपके पास यह बड़ा प्यारा question है आपसे पूछा गाए किसी circuit के अंदर alternating current आपके पास AC की बात की गई है तो AC को आप किसे यहां से measure करते हो आप AC को आप emitter से measure करते हो हाँ sir अब emitter कौन से reading देता है आपको emitter देता है sir rms reading आपको root mean square reading आपको hot wire emitter के बात की जाएगा तो मुझे पता है कि rms किसके बराबर होता है sir यह होता है 0.707 i maximum की इसके बराबर होता है हाँ sir मुझे निकालना क्या है इससे कह रहा है कि emitter की जो reading है वो 10 ampere है यानि कि यह value है 10 is equal to आपके पास इससे आप यह भी लिख सकते हो 1 by under root 2 i maximum आप लिख सकते हो ठीक है तो यहां से आपके पास i maximum की value क्या हो जाएगी under root 2 times of 10 आपके पास तो 10 root 2 आपके पास किसके बराबर आ जाएगा 14.14 आपके पास ampere के बराबर इसी तरीके से voltmeter भी कौन सा आपका rms current मेजर करता है clear है तो जो बायो की डिमांड कर रहे थे student तो बायो की चकर में physics पट रहे है बार-बार कमेंटर है सर बायो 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 आईगा बायो जी की तो स्टार्ट करें session को जल्दी से जुड़ जाएए मैं PGT zoology से हूँ please confirm biology के questions होंगे कि आप बिलकुल होंगे और आज तो बहुत important session रहने वाली है क्योंकि आज हम discuss करेंगे आज हम discuss करेंगे किसके उपर questions बायो बायो जुड़ जो जाएएए session को जल्दी से शेयर कर दो और जुड़ जाएए session में आज discuss करने वाले है 35 important questions on vitamins and minerals ठीक है तो जल्दी से जोड़ चाहिए भाई हाँ जी सारे लोग जोड़ो जल्दी से चाहिए जी हाँ जी नमश्कार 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 चलिए PGT PGT वाले और Teachers वाले सारे जुड़ जाएं जल्दी से तो क्या हम सेशन को स्टार्ट कर सकते हैं आर वी रेडी चलिए आज हम डिसक्स करने जा रहे हैं इंपोर्टेंट क्वेस्टेंज किसके उपर इंपोर्टेंट क्वेस्टेंज ओन वाइटमिन्स और मिनरल्स तो विटामिन और खनीज हिंदी में क्या कहते हैं विटामिन और इसे कहते हैं खनीज तो विटामिन और खनीज कौन कौन से जरूरी है पौधों को इंसानों को उसके उपर 35 important questions और हर examination में इसके उपर question आते ही आते हैं यह ध्यान रखिएगा चले स्टार्ट करें पहला question आपके screen पे आने जा रहे हैं तयार हो जाएगा पहला सवाल screen पे है which of the following which of the following pair of vitamins is या are correctly matched with their diseases caused vitamin A rackets, vitamin B1 से beri-beri होता है vitamin C की कमी से सकर्वी होता है अब बताना है आपको जवाब कौन सा सही है B only यानि सिर्फ B सही है B and C दोनों सही है, A और C सही है या फिर A, B और C तीनों ही सही है, जल्दी से बताईए फटा-फट से शिवानी पाठक का जवाब आ चुका है सबसे पहला कि सर A, B, C तीनों होना चाहिए A, B, C तीनों होना चाहिए वाइटमिन A की कमी से रिकट्स होती है वाइटमिन A की कमी से रिकट्स होती है वाइटमिन B1 से थायमिन की कमी से बेरी-बेरी होती है चलो अच्छी बात है वाइटमिन B1 की कमी से बेरी-बेरी होती है ये तो सही है वाइटमिन C की कमी से सकर्वी होती है ये भी सही है रिकेट्स वाइटमिन A की कमी से होती है वो तो नाइट ब्लाइडनेस option नमबर B सही होगा ना प्रयांशी का जवाब बिलकुल सही है option नमबर B B and C सिर्फ सही है option नमबर B is the correct answer अगला सवाल precursor of which vitamin comes from beta carotene नमनलिकित में से किस vitamin का अगरदूत beta carotene से आता है बताईएगा पहला option है vitamin A, दूसरा option है vitamin C, तीसरा option है vitamin D, या चौथा option है vitamin K कौन सा जवाब सही है पटाफट से जवाब दें what will be the correct option तुलिका उपेंद्र come on guys give your answers fast पटाफट से yes, rickets vitamin D osteomalacia बड़ों में होता है rickets children में होती है ये बात ध्यान रखेगा vitamin D की अगर कमी हो जाए तो osteomalacia होती है adults में, किसमें? बडे लोगों में adults में होती है और छोटों में अगर मैं बच्चों की बात करूँ तो बच्चों में, infants में बच्चों में यानि की इन infants इसे हम rickets के नाम से जानते हैं किस नाम से जानते हैं? rickets के नाम से जानते हैं ध्यान रखने वाली बात होगी हाँ जी, सवाल का जवाब पे आते हैं precursor of which of the following vitamin comes from beta carotene, vitamin, nimlilikit में से किस vitamin का अगर दूत beta carotene है और मैं देख पा रहा हूँ कि काफी कम जवाब आएं है इस सवाल के लिए कठिन लग रहा है बहुत ही आसान सा सवाल था कि beta carotene का अगर दूत कौन है? option number B, vitamin C है अगर दूत उसका option number B is the right answer अगला सवाल which of the following vitamins is synthesized by our own skin? निम्नलेकित में से कौन सा vitamin हमारी अपनी तवचा द्वारा संसलेशित होता है हमारी ही skin उसे बनाती है vitamin A, vitamin B, vitamin C या vitamin D क्या होगा जवाब? फटा फट से come on guys give you answers which of the following vitamins is synthesized by our own skin? हमारे ही तवचा से कौन सी vitamin संसलेशित होती है? इसका सही जवाब होगा option number D यानि vitamin D हमारे तवचा से संसलेशित होती है इसके अलावा vitamin A की बात करे, vitamin B की बात करे vitamin C की बात करे तो इसे हमें अन्य sources यानि श्रोतों से लेना पड़ता है चाहे वो पादब की श्रोत हो यानि plant source हो या फिर एक जन्तु यानि animal body उसका source यानि स्रोत हो अगला सवाल question number 4 which of the following vitamins इन में से कौन सा वो vitamin है जो की रक्त के थक्का बनने के लिए जमेदार है, which is responsible for blood clotting निमन में से कौन सा vitamin रक्त के थक्के के लिए आवश्यक है पहला option है vitamin A दूसरा option है vitamin D तीसरा option है vitamin K या चौथा option है vitamin C क्या होगा जबाब सर 910 का special science कब से पढ़ाएंगे 910 का special science जो है वो आपकी Monday से start हो रही है Monday से ना सिर्फ बिहार 7th phase बलकि EMRS की जो vacancy निकली है उसके उपर और D2B के जितने भी हमारे परक्षारती अभ्यारती है aspirants है उनके लिए special session Monday से चलाई जाएगी जिसकी समय बहुत जल्द यानि कल आपको teacher सड़ा पे disclose कर दिया जाएगा कल जुड़ना ना भूलिएगा क्योंकि कल बिहार 7th phase वालों के लिए जो हमारी TGT और PGT लेवल की examination है TGT और PGT लेवल की examination है trained graduate teacher और post graduate teacher उनकी biology यानि जीव विज्ञान के जो domains है पादप विज्ञान और जन्तु विज्ञान इन दोनों के लिए कल special sessions रखी गई है तो अगर कल आप botany वाले session में जुड़ते हैं तो पादप यानि वनस्पती से जुड़ा हुआ कोई भी एक topic में आपको clear करवाऊंगा content और mcq दोनों और रही बात zoology की तो zoology यानि जन्तु सामराज जीसे संबंधित भी किसी एक topic की content as well as mcq कल मैं discuss कराऊंगा ठीक है जी clear रहेगा तो कल session की timing में आपको अभी confirm किये देता हूँ कल की session की timing क्या रहेगी कल की session की timing वैसे शाम 3 बजे जहां तक मुझे याद आ रहा है लेकिन फिर भी मैं एक बर confirm किये देता हूँ कि कल botany वाली यानि वनस्पती के उपर जो session है वो कितने बजे लगने वाली है तो कल वनस्पती की जो session लगने वाली है तीन बजे शाम तीन बजे लगने वाली है यानि botany के उपर कल जो important topic discuss होगी PGT candidates की बात कर रहा हूँ मैं कल वो तीन बजे होगी Zoology Marathon ही है ना कल Zoology के उपर भी Marathon है शिवानी कल Zoology के उपर भी कल Marathon होगी ठीक है सवाल पर आ जाते है Which of the following vitamin is responsible बहुत सही इसका सही जवाब क्या होगा Option number C vitamin K जिसे हम phyloquinone के नाम से भी जानते हैं किसके नाम से जानते हैं phyloquinone के नाम से भी जानते हैं सारे vitamins के जो names हैं वो ध्यान रखना जरूरी है vitamin B12 को किस नाम से जानते हैं cyanocobalamin के नाम से जानते हैं अगला सवाल question number 5 क्या है सवाल सवाल ये कहता है golden rice has the highest quantity of सुनेहरा जो चावल है उसमें भारी मातरा में या उच्छ मातरा में क्या मौझूद है कौन सा vitamin vitamin A, vitamin B, vitamin C या vitamin K चार vitamin आपको option में दिये गए हैं इन चारो vitamins में से सुनेहरे चावल में सबसे जादा मातरा किस की है vitamin A, vitamin B, vitamin C या vitamin K फटा फट से बताईए A, B, C, E या D timing तीन बजे मैंने बता दिया Richard Teaching World कल शाम तीन बजे बौटनी वाली होगी और बौटनी वाले सेशन में मैं Zoology की टाइमिंग बता दूँगा हाँ जी, question number 5 The correct answer is option number A vitamin A, retinol इसकी कमी से क्या हो जाती है इसकी अगर कमी हो जाए deficiency हो जाए तो night blindness यानि रताउंधी हो जाती है एक स्वस्थ एंसान को vitamin A की कमी हो जाए तो उसे रताउंधी होती है और रताउंधी ना हो इसके लिए vitamin A की मातरा शरीर में परिपूर्ण मातरा में होनी चाहिए अब इसके श्रोत क्या है तो जितने भी green leafy vegetables है यानि हरे पत्तेदार जितनी भी सबजिया है, साक्षबजिया है ये इसके अच्छे श्रोत माने जाते है इसके अलावा आपकी पालक, spinach, green leafy vegetables में one of the best sources माना जाता है vitamin A की इसके अलावा carrot, गाजर गाजर के अंदर मौझूद होता है beta carotene beta carotene, एक ऐसा carotene है बाकी सभी carotenoids में जो की cancer को नहीं होने देता body में अगर मैं हल्दी की बात करूँ तो हल्दी में एक पदार्थ मौझूद होती है जिसे हम cucurmin के नाम से जानते हैं C-U-C-U-R-M-I-N और इस cucurmin के बारे में मैं बात करूँ तो ये भी anti-cancerous होती है हमारे body में tumor-like cells का निर्मान नहीं होने देती ठीक है जी चलिए हाँ जरफ थाल्मिया जरफ थाल्मिया क्या होता इसके उपर भी मैं आना चाहूंगा शिवानी जरफ थाल्मिया का मतलब होता है जो आपकी आँखों की बाहरी layer है न अगर आप अपने eye की positioning की बात करो ये TGT PGT वाले बच्चों के लिए मैं थोड़ी सी बाते कर रहा हूँ है न PRT वालों के लिए नहीं आँखों की जो positioning है आप अगर किसी एक object की तरफ देखते हैं तो आप दोनों आँखों को बड़ी perfect stabilize करके देख पाते हैं इसकी वजह क्या है तो उपर दो और नीचे दो rectus muscles हैं और एक side से ऐसे oblique muscles हैं ये जब sense organs आप पढ़ते हो nervous system में तो वहाँ sense organs में eye और ear पढ़ना होता है तो eye को जब आप study करते हो तो eye की positioning किन मान स्पेशियों की वजह से होती है oblique और rectus muscles की वजह से होती है अब आखों को आगे से देखिए तो आखों को हम divide करते हैं आगे की तरफ cornea और lens पीछे की तरफ lens और retina में cornea और lens के बीच होती है जलिय द्रव्य जिसे acuous humor कहा जाता है और lens और retina के बीच जो द्रव्य होता है उसे हम vitreous humor कहते हैं हिंदी में काचाब द्रव्य कहा जाता है समझ पारें आप अब आई के अंदर जो ये humor है यानि जो द्रव्य है उनकी मातरा अगर बढ़ जाती है किसी भी तरीके के संक्रमण की वजह से तो अंदर की pressure increase हो जाएगी उस pressure को intraocular pressure कहा जाता है जब जब intraocular pressure बढ़ती है तो it leads to a disease तब एक रोग होता है इंसान को जिसे हम glaucoma कहते हैं glaucoma इतनी भयावभ बिमारी है कि अगर कोई ऐसा patient है जो glaucoma से जूज रहा है तो उसके दर्द से निजाद दिलाने के लिए morphine तक के यानि अफीम के डोस भी बहर आलागे बढ़ते हैं question number 6 की तरफ question number 6 क्या कहता है जी question number 6 कहता है richest source of vitamin B1 कौन है thiamin का सबसे अच्छा श्रोत क्या है cod liver oil जो कि liver से मिलती है curd, दही से whole bread meal यानि पूरी रोठी या फिर अंडे क्या होगा सही जवाब A, B, C, A, D तो शिवानी में जरौफ थाल्मिया की बाए बात कर रहा था तो आँखों की जो बाहरी आवरत है जो की आपकी cornea, iris, pupil और side में कंजंग ताइवा से मिलके बनी हुई है वो जब सूख जाए तो that happens only because of the deficiency of vitamin A जब vitamin A की कमी हो जाए तो ऐसे स्थिती में आँखों की जो बाहरी आवरत है वो सूख जाती है जिसे हम जरौफ थाल्मिया कहते हैं अगर आप हरे साक्षब जी और ऐसी चीजें खाते हैं जिसमें vitamin A परिपूर्ण मात्रा में मौजूद हो तो ये चीजें body में नहीं होती आँखें आपकी बच्ची रहती है ठीक है जी अलो जी अंश नमस्कार वेलकम इसका सही जवाब क्या होगा vitamin B1 का सबसे अच्छा या मुख्य श्रोत रोटी है साबत रोटी अगर आपके body में cereals गे हूँ अनाज की मात्रा परिपूर्ण मात्रा में जाती है तो आपके body में vitamin B1 यानि thiamine की कमी नहीं होती getting my point अंडे protein के source है curd आपके protein के अच्छे source है fat के भी source है cod liver oil आपको immunity प्रदान करता है और बिमारियों से और विकारों से आपके body को बचाए रखता है साथी साथ आपके प्रतीरोधात्मक शक्ति यानि immunity को भी बनाए रखने में एहम भूमी का निभाता है अगला सवाल which one of the following is the best source of vitamin A vitamin A का सबसे अच्छा श्रोत कौन माना जाएगा अभी मैंने बहुत ही बाते बताई vitamin A के बारे में apple, carrot, आवला या फिर radish इन चारों में से आपको क्या लगता है कि vitamin A का सबसे अच्छा श्रोत कौन सा होगा सेव होना चाहिए गाजर होना चाहिए आवला होना चाहिए या फिर मूली होना चाहिए बताईएगा जी A, B, C और D वटाफट से A, B, C, और D सेवन का सुमित आपने जवाब बहुत बढ़िया दिया है बीटा कैरोटीन होती है गाजर में और गाजर बाकी तीनों के अलावा एक बहुत अच्छा श्रोत है vitamin A का option number B इसका सही जवाब होगा अगला सवाल question number 8 ascorbic acid किस vitamin को हम कहते हैं vitamin K, vitamin B, vitamin A vitamin C, vitamin B सर्फ नहीं लिखते vitamin B complex vitamin लिखते हैं बताइए क्या vitamin B complex जो water soluble होते हैं वो ascorbic acid है vitamin A है, vitamin C है या विर vitamin के है बहुत ही आसान सा सवाल था PRT, TGT में इससे hard questions expect मत करिएगा लेकिन हाँ ऐसे level के सवाल आपके 60-65 रहेंगे 60-65 प्रतीशत, 30-35 प्रतीशत ऐसे भी सवाल होंगे जिसके लिए आपको थोड़ी जत्तो जहत करनी पड़ेगी इसलिए रोजाना जो मंडे से यानि की परसों से आपकी free YouTube sessions होने वाली है वो भी मैं उमीद करता हूँ शायद एक खुशकबरी होगी आपके लिए कि एक दिन में दो बार दो घंटे के लिए मैं YouTube पे आने वाला हूँ वो भी free में ताकि बहुत ज्याद अमात्रा में आपको questions भी करा सकूँ और कुछ ऐसी बातें जो आप जान लो तो आपकी content और boost हो जाए उन सारी चीज़ों को समझाने के लिए मंडे से मैं रोजाना लाइव होने वाला हूँ वो भी एक दिन में दो बार दो घंटे के लिए जिसमें आपकी botany, zoology और साथी साथ chemistry इन तीनो अलग-अलग subjects को मैं cover करा सकूँ ठीक है ना तो ये एक, I guess कि एक अच्छी खुशखबरी होगी उन बच्चों के लिए जो चाहते हैं कि मैं live रोजाना रहूँ थोड़े ज्यादा समय के लिए रहूँ तो मंडे से मैं कोशिश करूँगा कि आपके लिए 2 घंटे मैं live रहूँ YouTube पर free में ताकि आपको questions भी practice करा सको और important content भी बहराल इसका सही जवाब option number D था इसमें कोई दो राय तो थी नहीं अगले सवाल पर चलते हैं अगला सवाल है question number 9 question number 9 कहता है vitamin which is destroyed during cooking as well as storage वो vitamin जिसको हम पकाएं तब बरबाद हो जाता है या फिर अगर हम भंडारित करते हैं तब भी बरबाद हो जाता है वो vitamin कौन है vitamin A है vitamin B6 है vitamin C है या फिर vitamin K है तो लिका कुमारी जी नमस्कार welcome और हाँ जोड़ने की जूरत नहीं है हमारा ये करतव है कि आपकी तैयारी अच्छे से कराई जा सके लेकिन हाँ एक बात मैं एकदम खुले स्टेज पर कहना चाहूंगा YouTube सेशन्स इसलिए कराई जाती है ताकि आप भाब सके कि तैयारी किस तरीके से और क्या होना चाहिए और क्या सही तरीका होना चाहिए examination में seat लेने का लेकिन जब पूरे content की बात होती है जो चल रहे है बिहार 7th phase वालों के लिए TGT की classes चल रही है तो उसमें participate भी करो उन सारे content को अच्छे से सीखो और फिर YouTube पे आके इन सवालों को करो तो फाइदा है और ये बात मैं सरफ बिहार वालों के नहीं नहीं कह रहा हूँ बिलकुल है और चल रही है लाइव है रोजाना इसमें class मैं लेता हूँ 12 से 1 के बीच except Saturday and Sunday आपकी जो paid sessions होती है Monday to Friday होती है जो मैं लेता हूँ और उसमें TGT science के लिए 12 से 1 के बीच class होती है तो अगर आपने अभी तक कोई paid batches नहीं ली और आपको लगता है कि जौरत है तो आप जल्दी से आजाईए किस में अड़र 24-7 को डाउनलोड कर लीजे आपको डाउनलोड कर लीजे Google Play Store या iOS से और वहां जाके teaching का महा पैक कोई भी individual batch को purchase मत करना teaching का महा पैक मेरे कहने पर purchase करिएगा ताकि आगे आप TGT का form भर रहे होगे PGT का भर रहे होगे जिसके लिए भी आप applicable होगे इससे फाइदा ये है teaching के महा पैक से कि किसी भी teaching examination में के preparation में आप अपनी तयारी अड़र 24-7 की teaching team के साथ जुड़के कर सकते हैं और जो specific batches होते हैं exam oriented आप सिर्फ उसी batch में उसी exam के लिए तयारी कर पाओगे तो थोड़े से पैसे लगा के अगर आपके पास महा पैक होता है तो आप सारे examination की तयारी एक जगह कर सकते हैं PRT हो TGT हो या PGT हो तो अगर आप तयारी करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है teaching का महा पैक अगर नहीं किया तो अभी डाउनलोड कर लो और coupon code Y223 लगा लेना ताकि आपको सबसे ज्यादा discount मिल जाए महा पैक पर ठीक है ये एक coupon code है मेरा coupon code है जिससे आपको discount मिल जाएगा सवाल था कि वो कौन सा vitamin है जब भंडारित करे तब बरबाद हो जाए गरम करे तब बरबाद हो जाए इसका सही जवाब क्या होगा option number C vitamin C है vitamin C जिस फल जिस सबजी जिसमें भी मौझूद होगा जिस भी source में मौझूद होगा अगर उस source को आप गरम करते हैं या उसे भंडारित कर देते हैं जादर समय के लिए तो फिर उसके अंदर vitamin C रह नहीं जाती वो बरबाद हो जाती है अगला सवाल है question number 10 question number 10 कहता है which of the following is a rich and good source of vitamin C vitamin C का अच्छा और बहतर source यानि बहुत अच्छा श्रोत कौन सा माना जाएगा milk दूध मुझे नहीं लगता मूली नीमू का रस या फिर बनाना ये तो बड़ा असान है क्योंकि मैंने इसमें एक आदे ऐसे option नहीं दिये जिसमें vitamin C अच्छे मातरा में होती है आज जो आयूश सर की class हुई है उसको कैसे देख सकते हैं बेटा प्लेलिस्ट में जाओ आपको देख जाएगा या फिर वीडियो सेक्षन में जाओगे या लाइव सेक्षन में जाओगे आप यूट्यूब पे जाओ टीचरसदर 24-7 पे और वहाँ लाइव सेक्षन में जाओ आपको जो भी आज की classes हुई है वो सारी देख जाएगे अजी इसका सई जवाब option number C lemon juice will be the right answer अभी देखो और 10 सवाल हम करेंगे vitamin के उपर उसके बाद 15 है अगला सवाल खनीज के उपर होगा तो अगले 10 सवाल के लिए तैयार हो जाएए अगला सवाल है question number 11 कहता है आपसे कि इन में से कौन एक जल में घुलंशील vitamin है vitamin C, vitamin A, vitamin K या vitamin D बहुत बढ़िया बताएए जी क्या होगा सही जवाब A, B, C और D which of the following is a water soluble vitamin, vitamin C, vitamin A, vitamin K या vitamin D क्या होगा जवाब पटाफट से A, B, C या D the correct answer is yes, option number A is the right answer vitamin B और C क्या होते हैं water soluble होते हैं, D का नहीं होते they are fat soluble बहुत बढ़िया अगला सवाल है question number 12 cow milk is a source of कहते हैं ना कि दूद मिल गया तो complete food मिल गया क्योंकि दूद के अंदर carbohydrate भी है protein भी है, wasa भी है important vitamin और खनीज भी है इसलिए milk को complete food कहते हैं और कई सादूसंत, दूद के सहारे ही अपने जीवन को यापन भी करते है है ना सर TGT में august वाली seated चल जाएगी, ये बहुत अच्छा और वाजब सवाल है जो आजकल बच्चे पूछ रहे हैं कि सर क्या अगर हम 30th august को seated देने जा रहे हैं जो 30th august को offline seated examination होने वाली है, तो क्या हम DEETर प्लस भी में eligible हो पाएंगे, बिलकुल हो पाएंगे क्योंकि अभी तक official notification DEETर प्लस भी 2023 की नहीं आई है getting my point तो जो भी seated examination वो तो होने वाली, अगर तब तक result आ गया, और examination नहीं होई है तो आप applicable होंगे इसके उपर एक पूरी वीडियो में बनाके डाल दोंगा, कल तक आपको channel पे दिख जाएगी, teacher सग्डा पे ठीक है जी, इसके जवाब पे आते हैं क्या होगा, इसका सही जवाब, option number B vitamin B1, गाए के दूद में भारी मातरा में मौझूद होती है क्योंकि गाए में carbohydrate protein fat तीनो होती है, ना कि vitamin A, C, D option number B is the right answer जवाब कितने लोगों ने सही दिया है देखा जाए सुमित ने इसका जवाब सही दिया है, बाकी लोगों ने जवाब इसका गलत दिया है अगला सवाल, question number 13 blood does not clot in the absence of vitamin K because कहता है कि रक्त थक्का नहीं बनता vitamin K की अनुपस्तिती में ऐसा क्यों है मतलब क्यों ज़रूरी है सवाल ऐसा पूछा जा रहा है कि vitamin K क्यों ज़रूरी है रक्त के थक्के बनने के लिए blood clotting हम ऐसा क्यों कहते हैं कि vitamin K की कमी हो जाए तो faulty blood clotting होगी मतलब रक्त का थक्का धंक से नहीं बनेगा आपको ये पता होना चाहिए कि जब भी हमारे शरीर के किसी भी हिस्से से खुन निकल लेगा तो normal इंसान में एक से लेके तीन मिनिट तक ही खुन निकल सकता है चाहे जख्म छोटे से कितना ही बड़ा क्यों न हो पूरे शरीर में जो रुधीर यानि रक्त का blood का जो आइतन यानि volume है वो तो 5 लीटर है fixed है लेकिन आपने लोगों को कहते सुना होगा कि accident में तो खुन एकदम नदी की तरह निकल रही थी फवारा निकल रहा था that is a sudden jerk और sudden pressure जब बड़े vessels बड़ी रक्त वाहीनिया जैसे धमनिया injured हो जाए तो ऐसे condition में vital organs जैसे अगर बगल में फेपडा हो कोई major artery हो जैसे caracted artery हो गई jugular caracted artery हो गई major जो बड़े बड़े धमनिया हो गए वो कट जाएंगे तो धमनियों में खुन की तीवरता तेज होती है तो थोड़ा सा कोई blood भारी velocity यारी vague से बाहर निकलता है लेकिन अगर हाथ की नस कटती है शिरा कटती है तो खुन निकलेगी फवारे की तरह नहीं निकलेगी वज़े उसमें volume जादा है लेकिन तीवरता कम है वहीं अगर शरीर के परिधी को देखो जैसे skin हो गया तवचा हो गया उंगलियों की आखरी हिस्से हो गया इसमें अगर pin win लग जाए हलका सा blade लग जाए तो खून निकलती भी नहीं खून रिसती है तो blood oozes out when a capillary is damaged जब छोटी शिरा आहत होती है blood flows blood निकलती है रुधीर बाहर आता है कब जब शिरा कटती है but blood comes out with a greater velocity कब जब धमनिया कटती है arteries कटती है blood के clotting की अगर मैं बात करूँ तो उसके पहले दो बाते ज़रूरी होती है कि रत एक normal शरीर के इंसान से निकलता है तो clotting time 2-8 minute का और bleeding time यानि खून निकलने का समय स्वस्त इंसान में 1-3 minute का ही होता है process of blood clotting 3 steps में हम देखते हैं सबसे पहले क्या होता है जखमी उत्तक से exothromboplastin निकलती है और जो रुधीर जखम है तो blood भी निकलेगा और जखमी उत्तक से क्या निकलता है exothromboplastin और blood के अंदर जो platelet है उससे क्या निकलता है endothromboplastin ये दोनो calcium ion की उपस्तिती में बनाते हैं एक enzyme जिसका नाम है throbbinase उसको हम throbokinase के नाम से भी जानते हैं पता है क्यों? उसे throbokinase के नाम से जानते हैं क्योंकि blood के अंदर ही है plasma और plasma के अंदर ही है plasma के proteins जिसे हम albumin, globulin, prothrombin और fibrinogen के नाम से जानते हैं albumin depths inbox एक भंदारित सरह करता है In fact, blood के अंदर जो परासरण है, एक परासरण दाब, osmotic pressure maintain होती है, उसे albumin ही maintain करता है, 28-32 mm पारे दाब के pressure पे वो maintain होती है, उसे अंग्रेजी में लिखते है 28-32 mmHg, क्योंकि पारे के दाब से ही हम दाब को मापते हैं, चाहे वो यंत्र barometer ही क्यों न हो, getting my point, दूसरा जो protein है, उसे हम globulin के नाम से जानते हैं, वो हमारे शरीर में immunity को boost करता है, हमें प्रतिरोधात्मक शमता देता है, क्या करके immunoglobulins को बनाके, जिसे हम IgG, IgM, IgD, IgA, IgE के नाम से जानते हैं, और इसके बाद आती है दो blood की clotting protein, जिसे हम prothrombin और fibrinogen के नाम से जानते ह तो ये prothrombin जो है blood के plasma में सक्रिय आवस्था में नहीं रहती, inactive state में रहती है, लेकिन जैसे ही thrombokinase बनता है, जखमी उत्तक और platelet से निकलने वाले thromboplastin से, तो prothrombin भी thrombin मन जाता है, सक्रिय हो जाता है, और thrombin जब रक्त के अंदर जो fibrinogen घुलंशील आवस्था म में मौझूद होती है, उसके उपर जब thrombin गिरती है, तो वो घुलंशील fibrinogen फिर एक जाल के रूप में तबदील हो जाता है, network of fibers, एक ऐसा जाल बना लेता है तंतूओं का, जिसे हम ठकका या clot कहते हैं, तो ये थी पूरी रक्त के ठकके बनने की पधती, अब यही बाध होती है, कब, जब vitamin K ना हो तब, वजह क्या है, मैंने मुझ जबानी आपको पूरी process of blood clotting बता दी, बताइएगा क्या होगा जवाब, A, V, C, R, D, question number 13, the correct answer is option number A, it is essential for synthesis of prothrombin, सवाल को समझे, काफी कम लोगों ने जवाब दिया है, blood does not clot, रक्त ठकका नहीं बनता, in absence of vitamin K, क्यों, क्योंकि prothrombin को बनाने के लिए उसकी ज़रूरत पड़ती है, ना कि, fibrinogen clot या platelets, option number A is the right answer, अगला सवाल, question number 14, which of the following vitamin is used as a hormone, इन में से कौन सब वोईटमिन है, जो कि हार्मोन की तरह इस्तमाल होता है, question number 14, the correct answer is option number D, option number D, जो हमारे बॉड़ी में स्किन में संसलेशित होती है, हमारे बॉड़ी में नीजी तरीके से बनती है, उसे externally हम नहीं ले सकते, जो कि जिसका source sunlight भी है, उसके बारे में हाँ बात हो रही है, कि वही vitamin एक हार्मोन की तरह भी हमारे बॉड़ी में कारे करता है, इसके अलावा vitamin A, B, A, C, हार्मोन की तरह काम नहीं करते है, option number D, इसका सही जवाब होगा, अगला सवाल है, question number 15, question number 15 ये कहता है, कि vitamin which is generally excreted by humans in urine is, वो vitamin जो इंसान अपने पिशाब में निकालता है बाहर, वो कौन सा vitamin है, तो एक ऐसा vitamin जो आपके पिशाब से बाहर निकलता है, वो कौन सा है, vitamin A, vitamin D, vitamin C, या इन में से कोई नहीं, क्या होगा जवाब, फटा फट से, question number 15, The correct answer is, आप अपने पिशाब में कौन सा vitamin बहा देते हो, इसका सही जवाब है, A, B, C, सही जवाब है, option number C, vitamin C, वो vitamin है, जो आप अपने मूत्र से बाहर निकाल देते हैं, आप मूत्र में उत्सरजित कर देते हैं, अगला सवाल, question number 16, Which among the following is the richest source of ascorbic acid, इन में से कौन सा वो श्रोत है, जिसमें भारी मातरा में vitamin C मौझूद है, option number 1, apple, दूसरा bean, यानि राजमा, तीसरा carrot, गाजर, और चौथा option है, guava, यानि अम्रूद, बताइएगा, dynamite girls, तू लिका, जवाब दीजिए, it is necessary to clot, platelets or five dungeon, yes, swara, anju, bobby, nisha, priyanshi, pirdausi, जवाब दीजिए, come on guys, फटाफट, क्या होना जीए, carrot, पक्का, the correct answer is guava, vitamin C का सबसे अच्छा श्रोत, अम्रूद होता है, ध्यान रखियेगा, vitamin C का सबसे बहतर श्रोत, अगर कोई है, तो वो अम्रूद है, carrot नहीं, carrot तो vitamin A का है, अगला सवाल, question number 17, which among the following vitamins is also known as riboflavin, riboflavin कौन से vitamin को कहते हैं, अब यह देखो, आसान-ासान से सवाल है, तेजी से करिये, A, B, C, A, D, the correct answer is, riboflavin किसे कहते हैं, thiamin तो vitamin B1 को कहते हैं, और riboflavin, vitamin B2 को कहते हैं, option number B is the right answer, B12 तो cyanocobalamin को कहते हैं, option number B is the right answer, अगला सवाल, question number 18, which of the following is a good source of vitamin C, vitamin C का अच्छा source कौन है, milk, radish, lemon juice, banana, यह question repeat हो गया है, नीमू के रस में, vitamin C, भारी मातरा में, मौझूद होता है, बंडारन करते वक्त, कौन सा बर्बाद हो जाए, तो option number C, vitamin C बर्बाद हो जाता है, कुछ questions repeat हो गया है, not to worry, richest source of vitamin B1 क्या है, whole wheat bread, यह भी करवा दिया गया था, साबुत रोटी में, भारी मातरा में, vitamin B1 मौझूद होती है, अब आते हैं, खनीज के उपर सवाल करते हैं, है ना, minerals के उपर, minerals के उपर पहला सवाल है, a plant with yellow leaves with dead spots, has the deficiency of, मृत धबों वाले, पीले पत्तों वाले पौधों में, किसकी कमी होती है, बताइए, एक ऐसा पेड, जिसमें पत्तियों के उपर, मृत धब्बे मौझूद हो, वो किसकी कमी से होता है, potassium की कमी से, magnesium की कमी से, nitrate या phosphate, किसकी कमी से होता है, option number A, potassium की वज़े से होता है, और पौधों के लिए, वैसे भी, NP के best fertilizer माना भी जाता है, nitrogen, phosphorus और potassium, option number A, is the right answer, अगला सवाल है, question number 20, कहता है, कि which one of the following elements, is present in green pigments of leaf, तो leaf की जो हरी रंजख है, उसे हम chlorophyll कहते हैं, तो कौन सा तत्व मौझूद है, magnesium, phosphorus, iron या calcium, अभी हाल में ही, TGT वाले, D.S.B. के TGT वाले session में, मैंने photosynthesis कराया है, photosynthesis के, रंजखों के बारे में, आपको सारी जानकारी दी है, chlorophyll की structure भी बताई है, और chlorophyll के structure में, मैंने आपको समझाया था, कि chlorophyll की, अगर आप structure देखते हैं, तो उपर porphyrin की head होती है, और नीचे, phytol tail होता है, यही है, chlorophyll का structure, yes or no, जिसमें magnesium केंदर में रहता है, option number A is the right answer, कोई दिक्कत तकलीफ नहीं होनी चाहिए, अगला सवाल, which one is essential for development of healthy teeth, but causes modeling of teeth, if consumed in higher quantities, सवाल यह है, कि स्वस्थ दांतों के विकास के लिए, कौन सा आवश्यक है, लेकिन अधिक मात्रा में अगर वो सेवन हो जाए, तो दात हिलने लगती है, is it iron, is it chlorine, is it fluoride और potassium, क्या होगा जवाब, question number 23, and the correct answer is, ABC, the correct answer is option number C, those are fluorides, आपके paste वगेरा में भी मौझूद होते हैं, तो fluorides are necessary, वो हमारे दातों के लिए ज़रूरी है, लेकिन हद से ज़ादा अगर fluorides का इस्तमाल आपके paste या किसी भी food sources की वज़े से हो जाए, आपके body में fluorides की accumulation ज़ादा मात्रा में हो जाए, तो आपके दात हिलने लग सकते हैं, यानि कमजोर हो सकते हैं, उसी को mottling of teeth कहा जाता है, अगला सवाल, question number 24, the metallic iron found in the chloroplast is, वो धात्विक iron जो chloroplast के अंदर, chloroplast के अंदर मतलब क्या, grana में, grana मतलब क्या, thailakoid में, thailakoid मतलब क्या, उसके अंदर मौझूद हरे तरण्य क्लोरोफिल के बारे में बात हो रही है, तो वो कौन सा धात्विक iron है, जो क्लोरोफिल के अंदर मौझूद है, ये सवाल भक से बताओ, option number A, B, C, A, D, फटाफट, the metallic iron that is present within the chloroplast, metallic iron बोला है, फिर दौसी का जवाब, कोबाल्ट, सही है या गलत, स्वरा ने magnesium बताया, दिव्या ने भी magnesium बताया, is magnesium a metal or a non-metal, सवाल पूछा है, कि metallic iron which is found in the chloroplast, chloroplast में कौन सा metallic iron मौझूद है, is magnesium a metal, मेरा आप से सवाल है, क्या magnesium एक metal है, non-metal है, या metalloid है, धातू है, अधातू है, या फिर मिश्र धातू है, स्वरा कहती है, iron, iron मौझूद होता है, hemoglobin में क्या मौझूद होता है, स्वरा कहती है, सर वो तो non-metal है, तो फिर बताइए, अगर वो non-metal है, तो फिर उसका जवाब क्यूं दे रहे हैं, धात्विक आयन में, ये तो जवाब नहीं होगा न, शीतल अभी भी मैंगनेशियम कह रही है, क्या होना चाहिए, दे करेक्ट आंसर गोज़ टू, आप्शन नमबर डी, कोबाल्ट, परदौसी ने जवाब बिलकुल सही दिया था, अगला सवाल, कोशन नमबर 25, तो ऐसा मत समझो कि, हर अच्छा या, हलका दिखने वाला सवाल आसान होगा, ठीक है, आलकलाइन अर्थ मेटल, येस, ना मग आलसी, कोबाल्ट होगा ना इसका जवाब, दोजार आलकलाइन अर्थ मेटल्स, नोट पियोर मेटल्स, पहले आलकली मेटल्स होते हैं, ग्रुप वन, ग्रुप टु होते हैं, अलकलाइन अर्थ मेटल्स, हेली ना की रब से फर्याद, यानि हाइडूजन, लिथियम, सोडियम, पोटाशियम, रुबीडियम, फ्रांशियम, सीजियम, राइट, चलिए, अमॉंग द फॉल्विंग एलेमेंट्स, which one is essential for transmission of nerve impulse, तंत्रिका के अंदर, तंत्रिका के आवेग को संचरित करने के लिए, कौन सा तत्व जिम्मेदार होता है, बड़ाई अच्छा सवाल, कैल्शियम, आइरन, सोडियम या फिर जिंक, A, B, C, या D, फटाफट, अमंग दे फॉल्विंग एलेमेंट्स, दिये गए तत्वो में से, कौन सा एक तंत्रिका आवेग के संचरण के लिए आवश्यक है, क्वेश्चन नमबर पच्छिस है, बताईए, A, B, C, या D, मिन्रल्स आ डिफिकल्ट टो रिमेंबर, बट, क्वेश्चन डू कम फ्रम दिस टॉपेक, तो करना तो पड़े गाई है न, सोडियम इस दराइट आंसर, सोडियम के आयन जरूरी होते हैं, Na+, Na2+, के आयन जरूरी होते हैं, तंत्रिका आवेग को संचरण होने के लिए, आप्शन नमबर C is the right answer, और अगला सवाल है, क्वेश्चन नमबर 26, development of goiter is mainly due to deficiency of, किसकी कमी हो जाए, तो goiter हो जाती है, एक होता है gout, और एक होता है goiter, तो gout, uric acid की crystals, जब एकत्रित हो जाती हैं, जोडों पर, तब होती है gout, यह न, वो जोडों पर ही होता है, लेकिन यह जो goiter है, वो आपके अवटू ग्रंथी का एक विकार है, किसका विकार है, अवटू ग्रंथी का विकार है, होता क्या है, हमारे बॉडी में रोजाना, 120 माइक्रो ग्राम आइडिन की जरूरत है, thyroid gland, यानि अवटू ग्रंथी को, अब अगर ब्लड के अंदर उतनी मात्रा में, आयोडीन मौजूद नहीं होगे, मतलब उसको अगर 120 माइक्रो ग्राम, जो की तय है कि उसको मिलनी चाहिए, अगर नहीं मिलती, तो फिर वो क्या करता है, ब्लड के अंदर से बहुत तेजी से, अगर समझ लो कोई तेजी से लगातार अवशोशित करने लगे आयोडीन को, तो थाइमस कहा रहा हूँ, थाइरोइड ग्लैन यादि अवटू ग्रंथी के अंदर ही वो एक गाठ सा बन जाता है, तो अट्यदिक आयोडीन अगर अवटू ग्रंथी के दुवारा अवशोशित कर ली जाए, तो वही गॉटर कहलाती है, डाइनमाइट गर्ल्स कहती है, सर ये रेकॉर्ड़ेड वीडियो है सायट, बिटा मैं लाइव हूँ, ठीक है ना, कोई रेकॉर्डिंग ने चल रही, लाइव हूँ, अगर आपको कोई सवाल पूछना है, तो आप जरूर बताएं, अगला सवाल, तो हीमोग्लोबिन को तोड़ लीजे ना, तो उसके घटकों की जानकारी हो जाएगी, हीम जो है, उसका आईरन पार्ट है, आईरन पार्ट है, और ये कितना परसेंट होता है, तो 5 परसेंट होता है, और गलोबिन जो होती है, इसकी प्रोटीन पार्ट होती है, जो प्रोटीन पार्ट होती है, वो कितनी प्रतीशत होती है, तो हीमोग्लोबिन में 5% iron part है 95% protein part है हीमोग्लोबिन भी कई तरीके के है Hb1, HbA1, HbA2 और petal हीमोग्लोबिन उनके अगर components की बात करूँ तो PGT वाले ध्यान से सुनना आपको मैंने बताया था कि amino acids के chain से बने होते हैं ये क्योंकि आप देख सकते हो ये protein है तो 141 alpha amino acids और 146 beta amino acids से मील के बना होता है हीमोग्लोबिन A1 फिर दूसरा जो हीमोग्लोबिन है type 2 that type 2 हीमोग्लोबिन is made up of 146 amino acids and 146 146 alpha amino acids plus 146 beta amino acids वैसे ही alpha plus beta, alpha plus gamma, beta plus gamma ऐसे combinations है जिससे हम तीनों type of hemoglobins को study करते हैं ये PGT का part है इन सारे थोस जानकारियों को जानने के लिए तो देखो paid classes में आना ही पड़ेगा हर चीज मतलब ऐसे YouTube पे सीखना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है आप सब के लिए इसलिए paid classes बनाई गई है आप भी तैयारी करना चाहते हैं खनीज के उपर सवाल चल रहे हैं अभी इसलिए खनीजों को पहचानिये C, पका 28 कसी होगा 3 important micronutrients वो इंसानों के लिए जरूरी है वो copper है, zinc है और iodine है इन तीनों की जरूरत इंसानों को है micronutrients जिनकी आवश्क्ता हमें हमारे body को है वो option number A है, शालिनी, स्वरा, फिर्दौसी, फिर्दौसी आपका जवाब गलत हो गया है, स्वरा और शालिनी आपका जवाब बिल्कुल सही है अगला सवाल चलते हैं, question number 29, pregnant women usually become deficient in हर वो गर्भवती महिला के शरीर में किस खनीज की कमी हो जाती है पहला option है sodium और calcium की, दूसरा option है लोहे और sodium की, तीसरा option है calcium और iron की, चौथा option magnesium और iron की गर्भवती महिलाओं में आमतोर पर किस की कमी हो जाती है, वो कौन से कनीज हैं जो गर्भवती महिलाओं में हो जाती है बताएए कमी किसकी हो जाती है तो गर्भवती महिलाओं में कैल्शियम की कमी हो जाती है और आईरन की कमी हो जाती है क्योंकि फीटस को वो कहते है ना कि खून से सीचती है मा तो जो भी खाएगी माता जी जो भी उनके बॉड़ी में बनेगा वो सारा fetus के body में जाता है जसमें major components calcium और iron होते हैं calcium ना हो तो कई सारे important processes रुख जाए और iron तो main component होती है hemoglobin की अगला सवाल question number 30 तीसवा सवाल deficiency of dash leads to immunodeficiency मतलब किस खनीच की कमी हो जाएगी जिससे प्रतिरोधात्मक शक्ती में कमी आ जाए क्या वह calcium है zinc है lead है या फिर copper है बताईएगा A B या C या D candy नमशकार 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 बताईए किसकी कमी हो जाए कि प्रतिरोधात्मक शक्ती में कमी आ जाती है option number B zinc की अगर कमी हो जाए ना body में तो आपकी immunity यानि जो बीमारियों से लड़ने का जो कूबत है आपके अंदर जो प्रतिजैवक लगातार बनते रहते हैं antibodies बनते रहते हैं जब भी कोई foreign antigen आता है आपके body से टकराने की कोशिश करता है मैं normal एक example लेकर समझाता हूँ मान लो कि अभी जैसे मैं पढ़ाई रहा हूँ जिस कमरे में हूँ उसमें कई सारे aerobic और कई सारे ऐसे microorganisms हैं जो surface या बाकी different types of surfaces से चिपके हुए हैं जिनको मैं touch कर रहा हूँ वो ऐसे तो नहीं दिखेंगे लेकिन simple microscope या electron microscope से बड़े ही अच्छे से दिखेंगे कितनी भारी तादात में मौझूद हैं लेकिन फिर भी हम इतनी आसानी से bacterial infection या viral या fungal infection या protozoan infection से संक्रमित नहीं होते लेकिन अगर इनकी मातरा कही न कहीं जादा बढ़ जाती है तब हम उसके चपेट में आ जाते हैं जिसके लिए हमें anti-fungal से anti-bacterial antivirals लेने पड़ते हैं वहीं एक ऐसा patient जो HIV से जूज रहा है जिसकी प्रतिरोधात्मक शक्ति का हनन हो चुका है कबजा हो चुका है उस virus के द्वारा वो opportunistic हो जाती है मतलब उसको आम गंदगी जो जिसका कोई असर आपके body पे नहीं हो रहा है वजह क्या है उसके body में antibodies का formation नहीं हो रहा क्योंकि प्रतिरोधात्मक शक्ति किसी का गुलाम हो चुका है लेकिन आप अगर स्वस्थ हैं तो वजह ये है कि आपके इर्दगिर्द जितने भी जिवानू है वो भी असरदार है लेकिन आपके body में भी लगातार उतने प्रतिजयवक बन रहे हैं जो उससे जूज रहे हैं आप खाना खाते हो आपके लार में ही एंटी बैक्टेरियल एजेंट है एंटी माइक्रोबियल यानी किटानूओं से लड़ने वाले पदार्थ हैं बॉडी में कई सारे ऐसे एंजाइम कई सारी ऐसी माध्यम है जो उन कीटानूओं को विशाणूओं को या जीवानूओं को पनपने नहीं देती ध्यान देना पड़ेगा लक्षमन जी नमस्कार वेलकम बिलकुल बिलकुल कभी इम्मिनिटी को भी समझाऊंगा इम्मिनिटी और वैक्सिनेशन एक इंपोर्टन टॉपिक है आपके बॉडी में कितने तरीके के बैरियर्स हैं कि कोई भी अगर फॉरन एंटिजन आपके बॉडी में आके किसी विकार को अगरसर करना चाहे यानि किसी विकार को फैलाना चाहे उसको डेवलप करवाना चाहे तो बॉडी किस तरीके से लड़ती है बॉडी के कौन कौन से बारियर्स होते हैं वो barriers भी मैं आपको कभी बताऊंगा किसी session में, अगले सवाल पर चलते हैं, question number 31, dash are the elements, ये वो तत्व है, without which, जिसके बिना, the plants will not be able to complete its life cycle, जिसके बिना पौधे अपने जीवन चक्र को complete नहीं कर पाएंगे, fertilizers, urvarak, micro elements, macro elements, या फिर essential elements, क्या होगा जवाब, question number 31, और इसका सही जवाब होगा, A, B, C, I, D, urvarak, micro elements, macro elements, essential elements, तो पौधों को, देखो, essential और beneficial में अंतर क्या है, essential का मतलब होगा, अगर ये नहीं मिलेगा, तो काम नहीं चलेगा, और beneficial का मतलब है, कि ऐसा नहीं की नहीं मिलेगा, तो काम नहीं चलेगा, लेकिन अगर मिल जाए, तो दिक्कत क है, फाइदा ही है, जैसे हमें अपनी जंदगी को बसर करने के लिए भोचन, यानि पोशन की जरूरत है, necessity है वो, लागत है वो हमारी, लेकिन, मुझे एक BMW कार चाहिए, वो, अगर मिल जाए तो क्या दिक्कत है, beneficial होगी मेरे लिए, कोई ना कोई काम मैं कर लूँगा, उसस यह हमारे लिए beneficial होगी, getting my point, ठीक उसी तरीके से, पौधो में बहुत ऐसे खनीज है, जो उनको मिल जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, कई सारे ऐसे indirect काम है, जो उनमें होने लगें, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी खनीज है, जो ना मिले, तो उनकी मृत्य हो जाएगी, कई सारे ऐसे क्रियाएं हैं, जो बादित होने लगेंगी, उन्हें हम micronutrients कहते हैं, and they are option number D, आवश्यक तत्व, हिंदी तो काफी clear कर देता है, वैसे भी, the idea that plants need essential minerals was proposed by us, जिसके उपर हमने अभी बात करी, इस idea को सबसे पहले किसने प्रतिस पादित करा, सबसे पहले किसने कहा, सवा father of biology as well as father of zoology, यानि जन्तु विज्ञान और जीव विज्ञान का जनक भी कहा जाता है, Bernard Simpson, Anand and Stout, या फिर Vaughan Haiya, वो कौन से शक्स थे, तो लिखा कुमारी कह रही है, Zinkovit, Kalobita, Zinkovit, A2J Gold, Mepropin, ऐसे कई सारे हजार trade names हैं, जिनको भले ही आप याद रख पाओगे, लेक नहीं होता, क्योंकि शायद आपका लिखा हुआ, आपके लिए एक मजाख हो, लेकिन कोई इस वीडियो को देख रहा होगा, दूर दराज किसी गाओं में, by chance, या बाद में देखेगा, तो उसको लगेगा कि ये तुलिकाने जो लिखा है ना, वो बहुत अच्छा होगा, शायद इम्यूनिटी बढ़ाना होगा, तो जिंकोविट खाना है, तो ये गलत हो जाएगा, राइट, सिर्फ जिंकोविट खाने से इम्यूनिटी नहीं बढ़ेगी, हमारे बोडी को स्वस्त रखने के लिए तीन चीज़यां ज़रूरी है, जितनी भोजन की ज़रत है, या शरीर को जो आपके लिए एक मंदिर है, आपके लिए अपना पर्यावरण है, इस पर्यावरण को आपको खुद ही साफ रखना पड़ेगा, क्योंकि यही है सिस्टम, यही है और्गैनिजम, जो कि तंत्र के समूहों से बना है, जिसे और्गैन सिस्टम कहते हैं, वो तंत्र यह है कि जिसको बस आप एक नाम समझते हैं वो तो एक ट्रेड नेम है लेकिन इसके पीछे की गहराई को समझिए MBBS यानि Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery के Second Year में तीन महीने आपको पढ़ना पढ़ना पढ़ता है एक सब्जेक्ट जिसका नाम है Pharmacology Pharmacology के भी दो डोमेन होते हैं एक होता है Pharmacodynamics और एक होता है Pharmacokinetics Pharmacokinetics में हम बॉड़ी पे ड्रग का असर पढ़ते हैं और Pharmacokinetics में हम ड्रग का असर बॉड़ी पे पढ़ते हैं तो ऐसा नहीं है कि दवाई खाए तो ठीक हो जाओगे ऐसा हो सकता है कि दवाई आपके शरीर में असर नहीं करा क्योंकि बॉड़ी ने रिस्पॉंड नहीं फार्माको डाइनेमिक्स और फार्माको काइनेटिक्स तो मेडिसेन इस वास्ट तो मजाख सही नहीं है बहराल आर्नोन अन्स्टाउट वो व्यक्ति थे जिन्हों ने इस बात को प्रत्तिस पादित करा कि भाई पौधों को खनीज की जुरत है अगर खनीज उने ना मिले तो वो जीवित ही नहीं उनके कई सारे कारे भी बादित हो जाएंगे डास इस अन इंपोर्टिंट मिंडल न्यूटरिंट इनमें से कौन सा एक जरूरी खनी जितत्व है हाइडरोजन, नाइटरोजन, ऑक्सिजन या कारबन क्या लगता है कि एक जरूरी खनी जितत्व कौन है तो जरूरी खनी जितत्व पौधों के लिए एनपी के कहा जाता है ना नाइटरोजन, पोटाशियम और फॉसफोरस इसमें कौन देख रहा है सरफ नाइटरोजन ने देख रहा है तो आप्शन नंबर भी हैं आप सिक्षक होंगे भी अपनी कद काठी को और बढ़ाने के लिए आप अलग-अलग एक्जामेनेशन दे रहे हैं अलग-अलग संस्थानों में जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं तो आपकी जो वाक पटूता होगी आपके ज्यान से ही साबित होगी जब आप बच्चों को अपने लिहाजे में उन ज्यान की बातों को बताएं जो किताबों में अंकित है अब तक ठीक है ना जैसे आप ट्राइट आपको समझने की कोशिश करें ट्राइटो अंडर्स्टाइड प्लांट को काबन डाइकसाइड चाहिए और और पौधे को क्या चाहिए नाइट्रोजेन ही चाहिए तो ये एक बालंस है जो नेचर में बना हुआ है पौधा जो चाहिए हम उसे गिराते हैं तो जन्तु सामराज के मैकसिमम जो हमारे हिसाब से आउट्पुट्स है वो एक तरीके से वनस्पति यानि नेचर का इन्पुट है इसलिए कहा जाता है प्रकृत से डरो प्रकृत बहुत ही प्रकृत ही जन्नी है प्रकृत ही मारेगी क्योंकि जो बाहद के और्गानिजम्स जिसका हम एक एरा कहते हैं कि डायनोसौर्स का एरा रहा रेप्टाइल सरिस्रिपो की एक एरा रही एरा का मतलब एक सदी रहा उनका और ये रहा भी धरती पर जब जीव की जीन यानि जो उसका अनुवानशिक पदार्थ डेवलप कर जाता है इसको आप जेनेटीक्स में समुझते हैं इसके जादा अंदर में नहीं जाओंगा लेकिन आपपो ए समझना होगा कि जो भी ये जो जूली में करते हो जो लूब जब पूट होता है वह बॉटटे नहीं समझा रहा जब पॉइंगा hetrank ऑड़ते हूं अगे अगला स तो जला दिये जाते हो या दफना दिये जाते हो तो बने किस से हो carbon और वही सारे खनीज बॉडी में है वो soil में जाता है soil वापस उसको nutrients के रूप में ले लेता है और फिर फल सबजी बनती है और उसी को आप खाते हो उसी से जीते हो it is just a cycle which is not a trace element trace मतलब जो बहुत कम मातरा में पाई जाए तो इनमें से कौन कम मातरा में नहीं पाई जाती sodium, boron, carbon या zinc बताए क्या होगा सही जवाब question number 34 a, b, c, a, d तो सबसे कम मातरा में कौन सी नहीं पा जाती और ये मैं बता दू animals के respect में नहीं, plants के respect में कही जा रही है तो plant हो या animal हो, किसी के भी body में अगर आप देखो तो ज्यादा मातरा में कार्बन होता है और बाकी जितने भी होते हैं खनीज वो कम मात्रा में होते हैं लेकिन कार्बन भारी मात्रा में होता है with respect to other minerals बाकी खनीज या तत्वों के respect में कार्बन की जो प्रतिशत्ता होती है पादप शरीर हो या फिर जंतु शरीर हो वो जादा है इसलिए हम उसे trace नही में बात करते हैं तो plasma में आप 90-92 प्रतिशत पानी बताते हो pancreas का juice के बारे में बात करो आतों के रस के बारे में बात करो जठर के बारे में बात करो बोड़ी की कोई भी sac до किक्रिशन के बारे में बात करोह उसमें water सबसे ज़ादा होगा और जो substances हों गे पदार्थ होंगे, जो खनीज होंगे, जो आयन होंगे, वो बहुत ही कम मातरा में मौझूद होते हैं, एक से चार परसेंट, चार से पांच परसेंट, 0.221 परसेंट ऐसे, गेटिंग माइ पॉइंट, और आज का आखरी सवाल, question number 35, dash is a trace element, कम मातरा में पाया जाने वाला, इन हाती है, ठीक है ना, इसी लिए water और electrolytes बहुत जरूरी है, इसी लिए जल और खनीज का नियमन, plant body में भी होता है, और animal body में तो बहुत जरूरी है, अगर water और electrolyte का balance ना हो, तो रक्त या नि, blood का pH maintain नहीं होगा, blood का pH maintain नहीं होगा, तो acid-based balance हमारे body में नहीं बनेगा, और फ अब मैं बता दूँ कि आप अगर interested हैं, और TGT science की तैरी करना चाहते हैं, और आपने paid batch अब तक नहीं ली, तो इस number पे call करके आप batch की जानकारी ले सकते हैं, वैसे TGT science की batch, PGT की और PRT level की batches चल रही हैं, आपके teachers adda 24-7 YouTube channel पे भी, और आपके paid batches भी adda 24-7 पे चल रहे हैं paid platform पे, teaching का महापैक, जिस महापैक के बारे में मैं बात कर रहा था कि अगर आप किसी भी teaching examination की तैरी कर रहे हैं, तो आप हमेशा teaching का महापैक लें, यूग कि ना केवल ये बिहार सिक्षक भरती, बलकि CETED, DLSB, EMRS, आने वाली, आपकी UP, TGT, PGT, सब को cover करता है, ठीक है ना, तो उमीद यही करता हूँ कि आने वाले जो भी sessions हो, आने वाली जो भी आपकी decisions हो, वो आपके पक्ष में हो, आपके seat के पक्ष में हो, तैयारी रोजाना करिए, because, याद रखे, अगर जिंदगी में कोई अंतर लाएगा, कोई तबदीलियां लाएगा, कोई बदलाव अगर अगर आपके जिंदगी में आती है, तो वो सरफ एक चीज से आती है, और वो है, आप रोजाना किसी एक चीज को लगातार करते हैं या नहीं, और वो एक चीज जो रोजाना आपको करना है, वो है अध्यायन, सिक्षन, तो रोज आपको कोई एक चीज पढ़नी है, ध्यान अगर आप इस बात को गांठ बांध लें तो एक महीने के अंदर आप खुद मुझसे बोलेगा कि सर आपने ये बात उस शनिवार के रात हमें बताई थी और एक महना इसको मैंने फॉलो किया और कोई चेंज नहीं आया आप बस एक बात मेरी बांध लें आप किसी भी एक के संबंदी हो उनको समझाओ बताओ इससे क्या होगी रिविजन आटोमाटिकली और साथ साथ हो जाती है और रोज ये करने की कोशिश करो at the end of 30 days जितने भी टॉपिक्स आपने सीखे आप खुद देखोगे कि काफी इजाफा हुआ आपके अंदर लेकिन करना क्या है वो है एवरी डे रोज होना चाहिए वो ऐसा नहीं कि कल पर सो तो किया था पिछले हफ्ते में किया था आप ब्रेक लेंगे सांस चाहिए कि नहीं जीने के लिए तो जितनी जरूरी आपके लिए सांसे हैं उतनी जरूरी एक घंटे की अध्यान at minimum तो होनी चाहिए आंधी तुफा सकता है कि उनका section पूरा हो गया देखे आप कितने भी YouTube sessions ले ले कितनी भी paid batches खरीद ले जब तक आप self study नहीं कर रहे हैं इसका कोई फाइदा नहीं होने वाला है हम आपको सरफ mark दिखा सकते हैं कि रास्ता क्या है किस तरीके से आपको selection मिल सकती है कहां कौन सी batch लोगे तो क कोई नहीं जानने वाला तो that matters वो जरूरी है और वो है everyday तो आप section करिए अपना अध्यान करिए रोजाना करिए it is everyday that matters इस line को याद रखना कहीं लिख लेना दिवाल पे बड़े से अक्षरों में लिख लेना कि it is everyday that matters रोजाना जो चीज हो वही matter करती है life में वरनास बाकी सा आने में हम बहुत माहर हैं और फिर उन्यादों के सहरे रोना कभी खुशी मनाना लेकिन आप भी सोचो अगर वह चीज जो रोजाना हो उससे आप तरो ताजा हमेशा जवान रहेंगे इसलिए सिक्षा कभी बोड़ी नहीं होती सिक्षा ग्यान हमेशा नौजवान रहती है तो अपने ग्यान को और बढ़ाएं और उसमें सहपागी होने वाला है टीचर सद्दा की पूरी टीम टीचर सद्दा की पूरी टीम के साथ आप जो भी एग्जामनेशन की तैयारी करना चाहते हैं वो इस महा पैक के दवारा पूरा हो जाता है कूपन कोड Y223 लगा लिजे तो अगर आपको वो आफलाइन किताब चाहिए वो भी हिंदी में अंग्रेजी में तो आप बिहार के TGT PGT बुक्स को खरीदने के लिए अगर 24-7 आप पे जाएंगे और कूपन कोड लगाएंगे Y223S ये तो हो गई दिहार सिक्षक भरती के स्टूडेंट्स के लिए बाकी जो हमारे EMRS और DSSB के आस्परेंट्स हैं उनके लिए मंडे से सेशन YouTube पे फ्री में स्टार्य तो रोजाना जुड़ते रहिएगा और नई नई बाते विज्ञान की सीखते रहिएगा अध्यु कि आए जाएंगे लिए गाएंगे रिए विज्ञान आप द्विज्ञान की सीखते रहिएगा झाल झाल